हाई फ्रेंट्स वेलकम तो टूड़ेश वीडियो तो टूड़ेश वाल दूदा क्वेश्टन नूमर फर्स्ट और सेकेंड आफ एक्सरसाइज 3.1 आफ मैंच साइट इंडानिका लर्निंग बूक सेवन त्रिवाइश टूड़ेशन ओके सिप्रेंट्स लेट्स स्टार्ट कि अपर फर्स्ट पार्ट है फर्स्ट पार्ट में हमने इन सबी को रेश्टनल लंबर के जैसे लिखना है एस अब जीरो है चाहिऊर निचे जीरो नहीं नहीं तक बद इसमें आप उपर जीरो डालेंगे अगर कोई नंबर के निचे कुछ भी नहीं आहो थो हम उसके नीच 67 के नीचे क्या डाल देंगे 1 14 है 14 के नीचे क्या डाल देंगे 1 14 upon 1 पहले का था 0 upon 1 सेगंड का था 67 minus 67 upon 1 C का था 14 upon 1 अब देखो D part में है 3 divided by minus 5 अब देखो ये कैसे लिखेंगे minus 5 देखो अब 0 तो है नहीं है सो अब इसको ही rational numbers के जैसे लिख सकते है 3 upon minus 5 ओगी से friends let's move to next question से friends अभी हमारा second part है second part में हमने क्या करना है इनको हमने इनकी simplest form में लिखना है जैसे कि अब 121 upon 110 minus 110 है सो अब हम इसको कैसे लिखेंगे इनकी simplest form में सो यह तोनों किस के टेवल के उपर आते हैं 11 के टेवल के उपर 11 के साथ करेंगे सो हमारा answer के जाएंगा 11 upon 10 बटा यहां पर minus था सो हम यहां पर लगा देए minus 11 upon 10 minus 84 upon minus 27 अब देखो यह कैसे करेंगे हमने यह हम कर सकते हैं जैसे कि जो हमारा 27 होता है सो हम इसको कर सकते कि इसके साथ 3 के साथ सबस्वेल माइनस माइनस कट जाएगा 3 के साथ कर जो दोनों को 84 divided by 3 के तना हो जाता है 28 अब जो 27 होका 27 divided by 3 के तना हो जाता है 9 28 upon 9 सो अब हम करते हैं C part माइन हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं mixed fraction में 1 1 1 upon 10 1 hole 1 upon 10 और इसको 3 hole 1 upon 9 और वैसे ही यह इसमें माइनस कर जाएगा और हम इसको कर देगे 19 के साथ जो कि हमारा आंसर आदेगा 5 upon 1 जो कि हो जाएगा 5 108 upon minus 21 सो हम इसको किसको साथ कर सकते है 3 के साथ सो अगर हम इसको 3 के साथ करें सुपर कितना जाएगा 180 divided by 3 कितना हो जाता है 36 and 21 divided by 3 कितना होता है 7 अब देखो यहां पर लगजिए कि minus minus 36 upon 7 ओभी से फ्रेंट्स आज के लिए लिए नहीं मिलते नेक शुडूम तबते के लिए भाईब मैं चिकपो सब्सक्राइब करते ने सुडूक क लाएक करते ने मैपस से कुमिनूग नेक शुडूम में तबते के लिए भाईब